सांपों को लेकर आज भी दुनिया भर के लोगों में काफ़ी भ्रम है। लोग अंधविश्वास और सांपों से जुड़ी कई बातों पर यकीन करते हैं। आपको बता दें कि दुनिया में सांपों की पच्चीस सौ से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें से करीब पाँच सौ जहरीले होते हैं। आज हम आपको दुनिया में पाए जाने वाले दस ऐसे विषैले सांपों के बारे में बताएंगे जिनका काटना पानी भी नहीं मांगता। Number ten, blue krait. ये सांप साउथ ईस्ट एशिया और इंडोनेशिया में पाए जाते हैं। ये सांप भी डेथ एडर की तरह दूसरे सांपों का शिकार करके खाते हैं। ये सांप ज़्यादातर रात के वक्त शिकार ढूंढने निकलते हैं। ये काफ़ी जहरीले होते हैं, लेकिन साथ ही डरपोक भी होते हैं। Number nine, black mamba. Black mamba Africa में पाया जाता है। यह धरती पर सबसे तेज चलने वाला सांप है, जो कि बीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से अपने शिकार का पीछा कर सकता है। खतरा महसूस होने पर यह लगातार दस से बारह बार काटता है और चार सौ मिलीग्राम तक जहर इंसान के शरीर में छोड़ देता है। ब्लैक माम्बा का सिर्फ एक मिलीग्राम जहर ही इंसान को मारने के लिए काफ़ी है। Number eight, tiger snake. यह स्नेक ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इसके अंदर बहुत पावरफुल न्यूरोटॉक्सिन जहर होता है। इसके काटने के बाद तीस मिनट से चौबीस घंटे के अंदर इंसान की मौत हो जाती है। Number seven, Philippine cobra. Cobra सांप की अधिकांश प्रजातियां जहरीली होती हैं, पर फिलीपीन कोबरा में बहुत ज़्यादा जहर भरा होता है। इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह शिकार को डसने के बजाय उस पर दूर से जहर थूकता है। ये तीन मीटर की दूरी से भी शिकार पर जहर थूक सकता है। यह एक बार में काफ़ी मात्रा में जहर थूकता है। इसका जहर न्यूरोटॉक्सिन होता है, जो कि सीधे सांस और दिल पर असर करती है। Number six, saw scaled viper. Viper वैसे तो पूरे संसार में पाए जाते हैं और इनकी ज़्यादातर प्रजाति जहरीली होती है, लेकिन इनकी सबसे जहरीली प्रजाति सॉ स्केल्ड वाइपर चीन और साउथ ईस्ट एशिया में पाई जाती हैं। भारत में सांपों के काटने से होने वाले सबसे ज़्यादा मौतों के लिए यह सांप जिम्मेदार है। यह सांप ज़्यादातर बारिश के बाद शिकार की तलाश में निकलते हैं और इंसानों को अपना शिकार बनाते हैं। आपको बता दें कि यह इसके काटने के आधे घंटे के अंदर ही इंसान की मौत हो जाती है। Number five, death adder. यह सांप ऑस्ट्रेलिया और न्यू गुयाना में पाए जाते हैं। यह सांप घात लगाकर दूसरे सांपों का शिकार करते हैं। इसका जहर न्यूरोटॉक्सिन होता है। यह एक बार में सौ मिलीग्राम तक का जहर शरीर में छोड़ सकते हैं। हालांकि इसके विष का शरीर पर धीरे-धीरे असर होता है। Number four, rattle snake. यह उत्तरी अमेरिका में सबसे जहरीले सांप माने जाते हैं। यह सांप अपनी पूंछ के आखिरी सिरे पर बने छल्लों के कारण पहचाने जाते हैं।
जब यह अपने पूंछ को हिलाते हैं तब यह छल्ले बच्चों के झुनझुने की तरह आवाज़ करते हैं, इसलिए इसका नाम रैटल स्नेक पड़ा है। यह सांप अपनी कुल लंबाई के दो तिहाई हिस्से तक वार कर सकता है, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। यह सांप बहुत ज़्यादा गुस्सैल किस्म के होते हैं और इस सांप के बच्चों में सबसे ज़्यादा जहर भरा होता है। Number three, eastern brown snake. Australia में पाए जाने वाले यह सांप बहुत ही जहरीले होते हैं। इसके जहर का चौदह हज़ारवां हिस्सा ही किसी इंसान को ख़त्म करने के लिए काफ़ी होता है। यह ऑस्ट्रेलिया में इंसानी इलाकों के पास पाए जाते हैं। इस सांप का एक छोटा सा बच्चा भी किसी इंसान को मौत दे सकता है। इनकी चाल बेहद तेज होती है और यह एक बार खतरा महसूस होने पर यह पीछा करके उसे काट कर ही दम लेते हैं। Number two, inland taipan. यह सांप ज़मीन पर पाए जाने वाले सांपों में सबसे जहरीले हैं। इसकी एक बाइट में सौ मिलीग्राम तक का जहर होता है, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है, पर इतना घातक होता है कि सौ इंसान को मौत की नींद सुला सकता है। इनका जहर रैटल स्नेक की तुलना में दस गुना और कोबरा की तुलना में पचास गुना ज़्यादा खतरनाक होता है। यह सांप आबादी से दूर रहना पसंद करते हैं। अगर इनका सामना किसी इंसान से हो जाए तो वह बच नहीं सकता। Number one, Belcher sea snake. Sea snake यानी समुद्री सांप ईस्ट एशिया और नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। यह दुनिया का सबसे जहरीला सांप है। इसके जहर की कुछ मिलीग्राम बूंद ही एक हज़ार इंसान को मौत के घाट उतार सकती है। यह सांप समुद्र में पाए जाते हैं, इसलिए ज़्यादातर मछुआरे ही मछली पकड़ते वक्त इसका शिकार होते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ।